असम में काजी रंगा नैशनल पार्क मानसून में चार महिने बंद रहने के बाद एक अक्टूबर को सैलानियों के लिए खोल दिया गया उसके बाद से पार्क में अब तक 13,000 से ज़ादा सैलानी आ चुके हैं अधिकारियों के मुताविक पार्क में देश विदेश सैलानी आ रही हैं इससे लोकल लोगों की अच्छी कमाई हो रही है काजी रंगा नैशनल पार्क पर तूरिस्ट रम अक्टूबर फस्ट सो वह गूट रन आफ तूरिस्ट आफ तूरिस्ट सो पर हाल में आई रिपोर्ट के मताविक पार्क में बागों और एक सींग वाले गेंडों की संख्या बढ़ी है लहाज अधिकारियों को सैलानियों की संख्या भी बढ़ने की उमीध है we are expecting that this trend will continue because we are having holidays in the coming days also so we get most number of tourists in the holiday so we are expecting a good trend and also the sightings have been very good so far we are getting regular tiger sighting in kohara every day we are getting report of tourist sighting tigers and also as we know Kajiranga is very काजी रंगा नेशनल पार्क और युनेसको ने विश्व धरोहर की मान्यदा दी है यहां बागों हाथियों और एक सिंग वाले गेंडे समेच जानवरों की कई प्रजातियां पाई जाती है